हमारा जो आज का क्लास है, आज हम लोग डिस्कस करेंगे बंगाल का पाल वंश, ठीक है। और आज जो है पाल वंश का कंप्लीट स्टडी करने के बाद फिर नेक्स्ट क्लास जब आएगा उसमें हम लोग पढ़ेंगे बंगाल का सेन वंश, ठीक है। तो सारे चीज को जानेंगे ए टू जेड। सबसे पहले जानते हैं पृष्ठभूमि, पृष्ठभूमि जान लेंगे। उसके बाद हम लोग जानेंगे कि इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक था पाल वंश का। उसके बाद जानेंगे कि इस पाल वंश के अंतर्गत कितने शासक आए, कौन कौन से महत्वपूर्ण शासक आए, उनका क्या क्या योगदान है, सारे चीज को जान जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले पृष्ठभूमि के रूप में समझते हैं कि क्या होता है। कन्नौज पर जो है ना त्रिपक्षीय संघर्ष होता है कन्नौज पर अधिकार करने के लिए। और इस त्रिपक्षीय में कौन कौन सा इसमें पक्ष होता है, कौन कौन सा शासक होता है। एक होता है तुम्हारा पाल, उसके बाद होता है प्रतिहार और राष्ट्रकूट। इन तीनों वंशों में जो है युद्ध होता है, संघर्ष चलता है, और यह संघर्ष लगभग 200 वर्षों का होता है। 200 वर्षों तक यह संघर्ष चलता है, त्रिपक्षीय संघर्ष कन्नौज पर अधिकार करने के लिए, ठीक है। प्रथम चरण में क्या होता है, प्रथम चरण में जो है यही पाल वंश का जो धर्मपाल है ये उलझता है उसमें, ठीक है। इसके द्वारा आरंभ किया जाता है कन्नौज पर त्रिपक्षीय संघर्ष जो है, और इसमें प्रतिहार शासक और राष्ट्रकूट शासक इसमें शामिल होते हैं। और अंतिम रूप से क्या होता है, अंतिम रूप से जो कन्नौज पर अधिकार किसका हो जाता है, प्रतिहार का हो जाता है। किसका हो जाता है, प्रतिहार का, ठीक है। याद रखना चीजों को। तो बंगाल का जो पाल वंश है इसका शासन तो स्थापित था, पूरे बंगाल में था, बिहार में था, और कन्नौज पर वो अप्रत्यक्ष रूप से था। कैसे था, वहां पर चूंकि संघर्ष चल रहा था दो, और इस संघर्ष के दौरान जो है तीन वंशों का संघर्ष था, किसका किसका, पाल का, प्रतिहार का, राष्ट्रकूट का, ठीक है। तो पाल भी चाहता था कि कन्नौज पर पूर्ण रूपेण अधिकार कर लें। क्वेश्चन पूछ ले कि पाल शासकों में से कौन सा शासक कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष में उलझा रहा, कौन था, धर्मपाल। कौन था, धर्मपाल। और चूंकि ये साम्राज्य विस्तार करना चाहता था इसलिए इस पर प्रयास किया, और अंततः किसका विजय हो जाता है, प्रतिहार का शासन स्थापित होता है, किस पर, कन्नौज पर, ठीक है। तो ये हो गया तुम्हारा पृष्ठभूमि। और पाल वंश के अंतर्गत याद रखना कि ह्वेनसांग के द्वारा जो है वर्णन किया गया है कि बंगाल में उस समय चार प्रांत थे। कितने प्रांत थे, चार। कौन, वर्धन, उसके बाद कर्ण सुवर्ण, समतट और ताम्रलिप्ति, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, अगर विस्तार की बात करें यानी पाल वंश का साम्राज्य का विस्तार कहां से कहां तक था, तो इसमें जो है चीजों को समझो तो संपूर्ण बंगाल, बिहार और कन्नौज। कन्नौज पर हालांकि धर्मपाल के द्वारा अधिकार कर लिया जाता है, ठीक है, लेकिन मुख्य रूप से इसका शासन स्थापित कहां पर होता है, बंगाल में, ठीक है। मुख्य रूप से तुम्हारा बंगाल हो गया, चूंकि यहाँ पर लिखे भी हैं बंगाल का पाल वंश, इसका मुख्य शासन कहाँ पर आता है, बंगाल में। और इसके अलावा कहाँ कहाँ पर इसका विस्तार होता है, बिहार और कन्नौज में भी, ठीक है। कन्नौज पर धर्मपाल के द्वारा अधिकार कर लिया जाता है, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, इसका जो विस्तार था ना, खाड़ी से लेकर दिल्ली तक, बंगाल की खाड़ी से लेकर दिल्ली तक और जालंधर से लेकर विंध्य पर्वत तक, ठीक है। इसमें तुम लोग लोकेशन इजीली याद रख सकते हो। पूर्व में बंगाल की खाड़ी, पश्चिम में दिल्ली, और उसके बाद उत्तर की बात करें तो जालंधर और और दक्षिण की बात करें तो विंध्य पर्वत। तो यहाँ तक क्लियर हो गया। विस्तार के बारे में याद रखना है, जो पाल वंश का शासन था कहाँ से कहाँ तक था, इसका मुख्य रूप से बंगाल में शासन था और इसके अलावा बिहार और साथ ही साथ कन्नौज पर इसका साम्राज्य विस्तार था, ठीक है। उसके अलावा इसके विस्तार की बात करें तो बंगाल की खाड़ी से लेकर दिल्ली तक, उसके बाद जालंधर से लेकर विंध्य पर्वत तक इसका विस्तार था। यहाँ तक समझ गए। अब हम लोग समझते हैं प्रमुख शासकों के बारे में, यानी पाल वंश के अंतर्गत जो है कितने प्रमुख शासक हुए और कौन कौन से हुए और उनकी क्या क्या उपलब्धियां थी, उनको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। तो प्रमुख शासक की बात करें तो कौन कौन से प्रमुख शासक हुए, इसका नाम क्या क्या है, गोपाल, धर्मपाल, देवपाल, महिपाल प्रथम, रामपाल, ठीक है। इन पांचों का इतिहास हम लोग पढ़ेंगे जस्ट। तो सबसे पहला हमारा शासक है गोपाल। गोपाल के बारे में याद रखना, गोपाल ने ही पाल वंश की स्थापना करी थी। कब करी थी? सत्रह सौ सॉरी सात सौ पचास ईस्वी में। कब किया था? सात सौ पचास ईस्वी में। और यह किस धर्म का अनुयायी था? बौद्ध धर्म का। तो गोपाल का I hope समझ में आ गया। अब अगला नेक्स्ट शासक है हमारा, ठीक है, धर्मपाल। धर्मपाल के द्वारा कुछ खास किया जाता है। धर्मपाल जो है गोपाल का पुत्र है। किसका पुत्र है? गोपाल का। तो गोपाल के बाद इसका पुत्र जो है धर्मपाल गद्दी पर बैठता है। उसके बाद ये गोपाल का पुत्र था, ये तो समझ गया। उसके बाद इन्होंने यही जो है, यही धर्मपाल कन्नौज का जो त्रिपक्ष संघर्ष था उसमें उलझा रहा, जस्ट बताएं तो कन्नौज के लिए जो त्रिपक्ष संघर्ष था उसमें कौन सा शासक उलझा था? धर्मपाल, ठीक है। और वहां पर जो है क्या करता है, चक्रायु इंद्रायुध को पराजित परास्त करके पराजित करके कन्नौज में, ठीक है, उसके बाद चक्रायुध को शासक बना देता है अपने संरक्षण में, याद रखना चीजों को। और जैसे कन्नौज पर अधिकार, चूंकि लंबे समय तक कन्नौज पर संघर्ष चल रहा था, पाल का, राष्ट्रकूट का, प्रतिहार का, उस पर उस पर जैसे अधिकार होता है ना इसका धर्मपाल का, तो वहां पर जो है इंद्रायुध था उसको पराजित करके चक्रायुध को शासक बनाता है। और शासक बनाने के उपलक्ष्य में उन्होंने एक क्या करता है, भव्य दरबार का आयोजन करता है। और इस भव्य दरबार में क्या होता है, एक गुजराती कवि होता है सोढल, ठीक है, उन्होंने इसको धर्मपाल को कौन सा उपाधि देता है? उत्तरापथ स्वामी का उपाधि। कौन सा उपाधि? उत्तरापथ। तो याद रखना चीजों की, यहाँ क्या हम जस्ट बताएं कि कन्नौज के लिए जो त्रिपक्ष संघर्ष चल रहा था उस कन्नौज पर इंद्रायुध को परास्त करके चक्रायुध को शासक बनाया अपने संरक्षण में, और इस विजय के उपलक्ष्य में एक भव्य दरबार का आयोजन करता है। और इसी दरबार में एक गुजराती कवि होता है सोढल, ठीक है, इसके द्वारा जो इसे उत्तरापथ स्वामी का उपाधि दिया जाता है। कौन सा उपाधि? उत्तरापथ स्वामी, ठीक है। उसके बाद इसे धर्मपाल के लेखों में परम सौगात कहा गया। क्या कहा गया है? परम सौगात, ठीक है। किसको कहा गया है? धर्मपाल को। धर्मपाल को इनके अभिलेखों में क्या कहा गया है? इनके लेखों में क्या कहा गया है? परम सौगात। नेक्स्ट अब बढ़ते हैं, यह किस धर्म का अनुयायी था? बौद्ध धर्म का। और इनके द्वारा अनेक मठों विहारों का निर्माण कराया गया, जिनमें से प्रमुख रूप से दो विहार बहुत ही प्रचलित है, जो जिसका खंडहर आज भी वर्तमान में मौजूद है, ठीक है। पहला विक्रमशिला विश्वविद्यालय, विक्रमशिला महाविहार, जो कि भागलपुर बिहार में पड़ता है, ठीक। दूसरा जो है सोमपुर महाविहार, ये कहाँ पर पड़ता है? तो बंगाल में। कहाँ पर? धर्मपाल के बारे में क्या क्या याद रहा? धर्मपाल जो है गोपाल का पुत्र हुआ, और धर्मपाल किसका पुत्र हुआ? गोपाल का। और यह 770 ईस्वी में गद्दी पर बैठता है। कब तक शासन करता है? 810 तक। और यह गोपाल का पुत्र था, ये तो जानते हैं। और यही शासक कन्नौज के त्रिपक्ष संघर्ष में उलझा रहा, ठीक है। और अंततः कन्नौज पर जो है इंद्रायुध को परास्त करके चक्रायुध को शासक बनाया अपने संरक्षण में, और साथ ही साथ इस विजय के उपलक्ष्य में क्या करता है, भव्य दरबार का आयोजन करता है। और इस दरबार में एक गुजराती कवि सोढल होता है, इसके द्वारा जो है इस धर्मपाल, धर्मपाल को जो है कौन सा उपाधि दिया जाता है, उत्तरापथ स्वामी। कौन सा उपाधि दिया जाता है, उत्तरापथ। यहाँ तक समझ गए। उसके बाद इसे धर्मपाल के लेखों में परम सौगात कहा गया। क्या कहा गया है, परम सौगात। यह बौद्ध धर्म का अनुयायी था। इनके द्वारा बहुत सारे मठों और विहारों का निर्माण करा गया। इनमें से दो प्रमुख प्रचलित हैं, एक तुम्हारा भागलपुर बिहार का विक्रमशिला विश्वविद्यालय, दूसरा आ, सोमनाथ, सॉरी सोमपुर। कौन था दूसरा? सोमपुर जो बंगाल में पड़ता है। अब नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं इसका पुत्र जो होता है देवपाल। देवपाल कौन है, धर्मपाल का पुत्र। देवपाल कौन है, धर्मपाल का पुत्र। यह गद्दी पर 810 में बैठता है और 850 तक शासन करता है। यह भी 40 वर्षों तक शासन करता है, सेम पिता की तरह, ठीक है। तो याद रखना, अगर क्वेश्चन पूछ ले देवपाल के पिता का नाम क्या था, धर्मपाल, ठीक है। तो यहाँ तक इसका पॉइंट्स क्या क्या, इनको ध्यान से समझते हैं। पहला तो धर्मपाल का पुत्र था, नो टेंशन, यहाँ तक समझ गए। और यह गद्दी पर कब बैठता है, 810 में। कब तक शासन करता है, 850 ईस्वी तक। और इनकी राजधानी कहाँ थी, मुंगेर। यानी देवपाल के द्वारा पाल वंश की राजधानी कहाँ बनाई जाती है, मुंगेर, ठीक है। उसके बाद एक सुलेमान यात्री होता है, अरब यात्री, यह इसी के दरबार में आया। तो क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, सुलेमान किसके दरबार में आया था, तो देवपाल के दरबार में। किसके दरबार में, देवपाल के। या अगर वंश की बात करें तो कौन सा वंश, पाल वंश। कौन सा वंश, पाल वंश। पाल वंश में, पाल वंश के समय में कौन आया था, सुलेमान। सुलेमान कौन था, अरब यात्री था, अरब देश का यात्री था जो घूमने के लिए आए थे। और किसके दरबार में आए थे, तो देवपाल के दरबार में। यहाँ तक समझ गए। और यह बौद्ध धर्म का संरक्षक था। किसका संरक्षक था, बौद्ध धर्म का संरक्षक था। और एक बौद्ध अनुयायी होता है, ठीक है, वज-, वज्रदत्त। और इस वज्रदत्त के द्वारा जो है लोक-, लोकेश्वर शतक ग्रंथ की रचना करी जाती है, ठीक है। तो लोकेश्वर शतक की रचनाकार कौन है, वज्रदत्त। कौन है, वज्रदत्त। और इसको किस धर्म के अनुयायी थे वज्रदत्त, बौद्ध धर्म के, ठीक है। और यह बौद्ध धर्म का संरक्षक भी था, बौद्ध धर्म का अनुयायी भी था। कौन, देवपाल, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, पाल वंश की स्थिति कमजोर होने लगती है। और इस कमजोर होती हुई स्थिति में जो है प्रमुख नहीं बल्कि छोटे छोटे शासक आते हैं, कमजोर शासक आते हैं। कौन कौन सा, विग्रहपाल, नारायण पाल, राजपाल, गोपाल द्वितीय, विग्रहपाल द्वितीय, ये सब शासक आते हैं जिनकी स्थिति बहुत ही कमजोर होती है, ठीक है। हालांकि पुनः फिर से पालों की शक्ति मजबूत होती है किसके समय में, महिपाल प्रथम के समय में। किसके समय में, महिपाल प्रथम के समय में। तो थोड़ा री कर लेते हैं देवपाल के बारे में। देवपाल के बारे में क्या याद रखे, यह जो है धर्मपाल का पुत्र था और यह गद्दी पर 810 ईस्वी में बैठता है, 850 तक शासन करता है, ठीक है। और इनकी राजधानी की बात करें तो कहाँ बनाया था, मुंगेर। और सुलेमान एक अरब यात्री इसके दरबार में भारत आया था, यह बौद्ध धर्म का संरक्षक था। और वज्रदत्त एक बौद्ध लेखक होता है, बौद्ध अनुयायी होता है, जिनके द्वारा जो है लोकेश्वर शतक की रचना की करी जाती है। और फिर देवपाल के बाद आ, पाल वंश की शक्ति कमजोर होने लगती है और इसके दौरान जो है कुछ शासक शासन करते हैं। कौन कौन सा होता है? विग्रहपाल, नारायणपाल, राज्यपाल, गोपाल द्वितीय, उसके बाद विग्रहपाल द्वितीय। पुनः पालों की शक्ति जो है महिपाल प्रथम के आते आते फिर से शक्तिशाली हो जाती है, इसका जो है शक्ति का विस्तार होता है, फिर मजबूत हो जाता है, ठीक है। तो अगला शासक हमारा इंपॉर्टेंट शासक है महिपाल प्रथम। यह जो है सात सौ अठहत्तर में गद्दी पर बैठता है और कब तक शासन करता है? दस सौ अड़तीस तक। कब, कब तक करता है? दस सौ अड़तीस तक। तो याद रखना महिपाल के बारे में, महिपाल गद्दी पर बैठता है नौ सौ अठहत्तर ईस्वी में। कब बैठता है? नौ सौ अठहत्तर में। कब तक शासन करता है? दस सौ अड़तीस तक, ठीक है। और ये इसे जो है ना पाल वंश का दूसरा संस्थापक कहा जाता है। पहला संस्थापक गोपाल और दूसरा संस्थापक कौन? महिपाल प्रथम। चूंकि इस बीच में गोपाल, सॉरी, इस बीच में जो पाल वंश का शक्ति कमजोर हो गई थी, पुनः इसको शक्तिशाली बनाने का श्रेय किसे जाता है? महिपाल प्रथम को, इसलिए इसको दूसरा संस्थापक बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ तक समझ गए। और इसके समय में ना राजेंद्र चोल का आक्रमण हुआ, जो चोल वंश, चोल वंश का शासक था, ठीक है। और राजेंद्र चोल से ही पराजित हो गया था कौन? महिपाल प्रथम। तो क्वेश्चन अगर पूछ ले महिपाल प्रथम से पराजित हो गया था तो राजेंद्र पाल से, सॉरी राजेंद्र चोल से। राजेंद्र चोल कौन था? चोल वंश का प्रतापी शासक हुआ, ठीक है, राजेंद्र चोल। उसके बाद अतिशा के नेतृत्व में एक व्यक्ति था अतिशा, इसके नेतृत्व में बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए तिब्बत गया था एक टीम, ठीक है। तो यहाँ तक I hope समझ में आ गया महिपाल के बारे में। इसे पाल वंश का दूसरा संस्थापक कहा जाता है। यह नौ सौ अठहत्तर ईस्वी में गद्दी पर बैठता है और दस सौ अड़तीस तक शासन करता है और इसे पाल वंश का दूसरा संस्थापक कहा जाता है। और साथ ही साथ याद रखना है राजेंद्र चोल का जब आक्रमण होता है तो इससे पराजित हो जाता है और फिर अतिशा के नेतृत्व में एक बौद्ध धर्म का मंडली तिब्बत भेजता है बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए। उसके बाद लास्ट में हमारा शासक है रामपाल। रामपाल कब से इसका शासनकाल क्या है? रामपाल दस सौ पचहत्तर ईस्वी में गद्दी पर बैठता है और ग्यारह सौ बीस तक शासन करता है, ठीक है, याद रखना चीजों को। तो रामपाल के बारे में याद रखना है, गद्दी पर कब बैठता है? दस सौ पचहत्तर ईस्वी में, और कब तक शासन करता है? दस सौ, सॉरी, ग्यारह सौ बीस तक। और यह अंतिम शासक हुआ, हालांकि यह अंतिम शासक नहीं है बल्कि प्रमुख शासक हुआ। शक्तिशाली शासक का बात करें तो ये अंतिम शक्तिशाली शासक था, इसके बाद और शासक आते हैं लेकिन उसका कोई वैल्यू नहीं है, उसका कोई महत्ता नहीं है, तो अंतिम शासक है। और साथ ही साथ जो है रामपाल के बाद क्या होता है, इसका कोई, इसके द्वारा कुछ बड़ा कार्य नहीं किया जाता है। रामपाल के बाद जो है कुमारपाल, गोपाल तृतीय, मदनपाल ने तीस वर्षों तक शासन किया। उसके बाद धीरे धीरे पाल वंशों का, पालों का शक्ति समाप्त हो गया। फिर बंगाल में किसका शासन आ जाता है? सेन वंश का, ठीक है। और फिर पाल वंश के का जैसे पतन होता है उसके बाद कौन सा वंश उभरता है सामने? सेन वंश, जिसके द्वारा फिर शासन किया जाता है। इसके अंतर्गत तीन शासक होते हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, इसका अध्ययन करेंगे नेक्स्ट क्लास में। I hope यहाँ तक समझ में आ गया।